मत बोलो है आज का दिन सगाई के लिए शुभी प्लान ए सुनो पंकज तुम अंकल के पाज जाओ और अंकल से कहो कि आदिवासियों की सेवा करने के लिए सरकार ने तुम्हें कोई अवाड दिया है और इनाम के तौर पर जो रखम मिली है उससे तुम प्रिती के लिए कोई तौफा करने ना चाहते हो बात को इस तरह सिक्वाओ कि अंकल सामने से तुम्हें भी सुझाओ दे कि प्रिती के लिए तुम अंगुटी खरी दो अवार्ड मिलने की कुशी में अंकल हंड़ेड परसंट पाटी करेंगे और पाटी के वहाने हम इन दूनों की सदही कर लेंगे अंकल जी क्या हम अंदर आ सकते हैं अरे आओ आओ पेठा प्लीज कप प्लीज कप हमने आपके किसी कारे में बाधा तो ही डाली बिलकुल नहीं पिठा बोलो बोलो अंकल जी हम आपसे ये कहने आये थे कि जो हम आदिवासियों की सेवा हेतु गए थे उसके उपलक्ष में हमें सम्मान चिन और धनराशी भेट की गई है अर्थात अवोर्ड दिया गया है औरे क्या बात करते हो और कॉंग्राजूलेशन्स पिटा अंकल जी आप तो जानते हैं पिता जी का मानना है कि गुप्त ज्यान की तरह है प्रसिद्धी को भी गुप्त ही रखना चाहिए वाँ वाँ क्या बात है वेटा संधी जी के उच्छ विचारों का तुम पर गहरा असर है फिर भी गवाँ जी आप से कुछ महत्पून वारता करनी थी तो करो ना बैठो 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 तुल बैठो अंकल जी हम समझ नहीं पा रहे हैं कि इस प्रकार की वारता हमें आप से करनी चाहिए या नहीं हम इस घर के सबसे बड़े बेटे हैं और अपने छोटों से हम अपने रुते की बात करने हैं और पिता जी से इस प्रकार की वारता कभी की नहीं और हमार कोई मित्र भी नहीं है कि जिसके सामने हम अपना मन हलका कर सके पेटा, मुझसे तुम बात कर सकते हो, मुझे अपना दोस्स समझ सकते हो काओ अंकल जी बात यह है कि जो समान है तुम हमें धनराशी दी गई है उससे हम प्रिती जी के लिए कुछ भेट लेना चाहते हैं और हम समझ नहीं पा रहे हैं कि अम क्या लें अच्छी साड़ी खरीद कर दे दो अंकल जी प्रिती जी के पास सारे रंगों की साड़ियां है क्या हो यह और कुछ और अंगोठी बोली अंकल अंगोठी और क्या ले सकते हो बेटा वैसे अंकल जी सुना है कि सफल पुरुष के पेछे उसकी पकने का हाथ होता है तो हम चाह रहे थे कि प्रिती जी के हाथ की शोबा बढ़ाने के लिए ही कुछ बैंगल्स बैंगल्स ले लो बेटा नेल पॉलिष ले लो बेटा धनराशी इतने भी कम नहीं है अंकल जी अच्छा अच्छा सॉरी हई हमको तो जो सूजा हमने बताया है चाद है चाद है नीली वाली बिंदी साथ इन सबसे कहिए कि शाह परिवार की लेडी जविंग ने बहुत अच्छा इडिया सोच लिया है अब जो पंकर जी प्रीती को अंगूटी पहनाएंगे ना तो प्रीती जी भी पंकर जी को अंगूटी पहनाएंगे क्या आइडिया सोचा है पुरी बात तो सुनो जब संधी जी पूछेंगे तब हम कह देंगे कि पुरी ने खर खर्च में से पैसे बचा-बचा कर इकठे किये थे और पंकच को जो अवार्ड मिला है न उसकी खुशी में पुरी ने भी पंकच के लिए अंगुठी गिफ प्री है बिटाई ये औरतों के लिए गिफ्ट चूज करना बहुत ही मुश्किल काम है जी जादें आँ अंगूठी खरीद कर दे दो आपका सुझा उचित है हमें क्यों नहीं सुझा बस उसके पीछे चुप कैसे जा ना उसके दोनों आखे बन कर देना और फिर गेश हूं करके अंगूठी सामने रख देना ये क्या अंकर जी पार्टी के बारे में तो कुछ बोली नहीं रहे है और कोई प्राब्लम है जिसे मैं तुमारी मदर्च कर सकता हूं पिटा जी नहीं थन्यवाद तो चलो प्लान बी भी रेड़ी है प्लान एक एक कामियावी की गूंज जाभी तक सुना ही नहीं दे रही है कहां ये पंकर आया क्यों ये इन तक क्या हुआ अपुर भीया अंकल जी ने अंगूठी का सुझाव तो दे दिया है किन्तु पार्टी के आयुजन के भारे में कुछ नहीं काँ आ ओ अब हमें समझ में यारा की क्या करें आए जिंदा मत करो जिंदा मत करो जब ही हम पर संकट आते है तब ईश्वर हमारी मदद करता है ठीक है बेटा अब इश्वर को मदद करनी ही पड़ेगी पंकर तुम्हें समझ में नहीं आता क्या कह रहे थे हम क्या जरूरती तुम्हें अपने मू मिया मिठ्टू बनने की क्या जरूरती अपने पुलसकार का धिनौरा पीटने की कितनी बार समझाया है तुम्हें के अपनी परसिद्धी को गुप्त ग्यान की तरह छिपा के रखो जब तुम संधीजी के सामने ऐसी बाते कर रहे थे अपनी प्रशंसा कर रहे थे अरे कैसा लगा होगा उनको ये लग जाता मुझे बुरा नहीं लगा लेकिन हमें बहुत बुरा लगा है आज इस घर में हमारे नियमों का उलंगन हुआ है इसलिए हम पंकज से बहुत नाराज हैं रहने दीजे ने सम्धिजी इस पंकज ने अपनी प्रशंसा का जो डिंडोरा पीटा है उसका परिनाम जानते हैं क्या हुआ है उसका परिनाम ये हुआ है कि अपूर्व ने इसके लिए पाटी का आयोजन किया है सम्धिजी दरसल मैं भी यही कहने आया था कि पार्टी रखी लेते हैं लेकिन हम यहीं चाहते हैं नहीं चाहते हैं सम्धी जी ठीक है अगर आप नहीं चाहते हैं तुम तुम हमसे बात ही मत कर ओ ठीच है संधी जी अगर आप नहीं चाहते तो पाटी नहीं रखी ने नहीं रखी नहीं रखीजी मैं नाराज नहीं आओ टो जो यह तो प्रखीजी आप महान है संधी जी अगर आप हमारा दिल रखने के लिए पार्टी कैंसल कर सकते हैं तो हम आपका दिल रखने के लिए अपने उसूल थोड़े से बदल नहीं सकते ओहो इतना सारा बदल नहीं तो अरे संधी जी बस कुछ मत कहिए अपूर बेटा जाके पार्टी का आयो जिन जी जल्दी संधी जी हम आपको नाराज नहीं कर सकते बस अच्छा बस याप के लिए यह खास आपके लिए बहुत काम बगए बहुत काम बगए पार्टी करना है कि नहीं करना है पंकर जी रहने दीजे ना आप ठक जाएंगे मैं कर लूँगी ठीक है आप यहां फूर लगाईए हम एक फूर आपके बालों में लगा देते हैं अरे नहीं बंदर जी मैं आपको कुछ हो जाता थो संभाल के आप हो ना तंभालने के लिए पंदर इस नहीं ऊंप हुरे रहे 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 हाँ? आप एदीजी, यह कोई दूद्ध पीचे बच्चे नहीं है, बड़े हैं, अपना ध्यान खुद रख सकते हैं अम, excuse me अग्याँ अरे, एमाजी, आदे हैं आप, आइए, यह एमाजी है नमस्टे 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 आइए, आप बहुत सही समय पर आइए, आपको कोई कठिणाई तो नहीं एगागुन में आइए, नहीं, नहीं नहीं, नहीं बच्छे एमाजी, हमारे अनाख आश्रम के लिए पत्रेकवश अंदान रशी तेती हैं ये भारत आय थी, तो हमने अपने परिवास से लिए ये नहीं बला दिया प्लूँ में नहीं, ये बहुत स्वर्ब करें थेख थेंचुन थेंचू ये थेंचुन ताइए, तो अन्य एथे नहीं आश्रम के टाश्रम में श्रमज़त्सों आप बस भी करो में जो भी कर्थी हून उससे अपना कथभ्या समश्टी हून इस इस अगाइनस और किपनी थरी करोगे आप हमारे हाँ पार्टी का आयोजन है और आप हमारी यतिति हैं पार्टी समाप्त होने के पस्चाप ही जाएगा अर पार्टी के तेयारी है कैसे चल रही है तेयारी बहुत अच्छे से चाता है अंकल जी एए जो मैडम हाई यह पांकाई जाना कारेशी हम बताते हैं कौन है पार्टी यह एमा है लंदन में हमारे साथ जिकित्सा महवी जाले में पढ़ देती अच्छा यह भारत आयो ही थी तो हमसे मिलने आ गई अंकल जी अपूर भीया हम सोच रहे थे क्यो ना आज के आयोजन में इन्हें भी अमंत्रित किया जाए क्यों नहीं क्यों नहीं वेलकम डिद्धकम यह तो हरुए थिरु judging अंकल झी आयम धीरुभाय जिन है यहेम मेरे नाम इमहे अ थॉटे दैस्टिक ट्रए शिए को बेखर में आज्सकी पादी की चीप गेस्त है एमार कभी कुछी कभी गम कर रम पम पम हस और हसाय करो वो प्यार दिन और वो प्यार रातें याद हम है हम लगातें नहीं कोई गम मुझे नहीं गिला जिंदकी कि राव में मिला जबसे तुम देरे हम दम शबनम हम गे और तुम शोला बन जाया करो कभी खुशी कभी गम कर रम पम पम हस और हसाय करो कुशी कभी गम देख रम पम पम हजी ऐसे गीज गाया करो कभी खुशी कभी गम दार रम पम पम हस और हसाय करो कभी खुशी खुशी के मौकँ पर मैं आपने दिल की बात कहना चाहताँ हुश चाहता हुश कभान मैं दिल लाया है बहार अपनों का प्यार क्या कहना मिले हम छलक उठा खुशिका खुबा क्या कहना खिल खिल चहरों से आज घर है मिरा भुले भुले जाज क्या कहना हम तुम युही मिलते रहे मैं दिल युही सजते रहे बस प्यार की यही एक दुम हर सुब शाम बजते रहे जनी जनी पहकते रहे प्यार खरी बाव कहां क्या कहना खिल खिल चहरों से आज घर है मिरा बुले बुले जाज क्या कहना झाल यह अलो बुले आज उ सबस्टार वाट आज तुम जाज़ए बड़करपडवड़करपड़करपड़करपड़करपड़करटश थादिन। दूला रिडूला रिडूला रख जाने को नचरिया गिर जाने को बिजुरिया बात के में खुबरू पहन के मैं पाया खुब के नाचूंगी रोला रिडूला रिडूला हाई रोला देडूला मंडूला रिडूला कर दो, कर दो, कर दो, कर दो. कर दो, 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 क मिला है और वार्ट से मिली रखम जो है उससे उसने प्रीथी के लिए एक अंगूठी खरी दी है जो आज वो प्रीथी को पहनाना चाहता है प्रीथी में आओ आओि लो आपको प्रीथी के लिएल्या जो आओ आढाना अंगूए जजए वो स्क्रण आढ़ आढ़ को प्रीथी को स्क्रण आफ्यों स्क्रण आढ़ को एक लिए अप्रीथी का रख्या है मा? कुली क्या हां तो मा अगुछी पल्णवी या अगुछी बेटा वेटा वेटा पुल्वो वो तो हम स्वेलर का दुकाण से लाना ही भूल गया सर्थ ऐसे पूल सकते हो बेटा ऐसे वक्त पर तुम इतनी बड़ी गल्ती कैसे कर सकते हो बेटा समझीजी क्या हुआ कि अखुलिया परेश जो आप इतना डांटने वे उसे जिस तरब पंकरज भहिया प्रीदी भावी के लिए ये अंगूठी खरीद कर लेकर आए ना उसी तरह प्रीदी भावी ने भी फॉंगल भीया को अगूठी देने का प्लायल बनाया था वो हाँ वो अंगुठी परेश भाईया लाने वाले थे जो भूल गए ये तो भाद बुरा हुआ और देखी ना मुरद भी बिता जाना है हाँ मुरद है का मुरद बाह क्या बढ़िया का है माँ बढ़िया हाँ शुब घड़ी ही तो है मनलब देखे ना पंकच भीया उन्हें प्रीटी भावी का अंगुटी पहना ही अगर इसी वक्त प्रीटी भावी भी पंकच भीया का अंगुटी पहना थी तो कितनी शुब घड़ी होती ये तो है बेटा सारा मज़ा किरकिरा करके रख दिया तुमने देटा नहीं नहीं समदी जी कोई मज़ा खराब नहीं हुआ प्रीति पंकच को उंगुटी पेनाएगी और इसी वक्त पेनाएगी ये लो बेठा अंकल मैं ये कैसे पेटी का आए तुम्हें आप हूँ तुबारा आप की दी वी भेट को हमेशा स्विकार लेते बेठा बेनाएगी बेठा तुम्हें आप के बता हुआ है अंकल मैं दी कर दो दोंगी अंकल मैं हां खराभ जड़ा कि यहों जूग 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 जीओ क्या हुआ क्या हुआ बेठा अगर पेरे पाप्रेजा होते ना तो वो भी ही करते जो आपने किया तांकि उमाज अगर सुखे बेठा शुखे अगर आंकर हमारी हल्दी के रसम में रहे तो मुझे ऐसा लगी का जैसे डाइड ने हेविन से ब्लेसिंग्स भेजी हो प्रिती हम सचे रिष्टे में बंदरी जा रहे हैं और मेरी भावी को मैं नाराज ने कर सकता मैं बादा करता हूँ तुम्हारी हल्दी अंकल के हाजरी में होगी